जहां ठंड के मौसम में गर्म पानी निकलता है जबकि गर्मी में शीतल जल धारा लोगों का मानना है कि यहां नहाने और जहरने का पानी पीने से पेट और चर्म रोक से छुटकारा मिलता है जाम धारा में चटान से पानी की ये धारा सालों से ऐसी ही बह रही है जंगल और जाडियों के बीच इस सित इस जरने की सबसे बड़ी खासियत ये है कि गर्मी में यहां का पानी शीदल और ठंड के मौसम में गर्म होता है लोगों का मानना है कि इस जरने के पानी को पीने और इसमें नहाने से पेट और स्किन डिजीज से छुटका राविलता है सो साल, दो साल, तीन साल पहले से ही यहां का मा का कुदरती देन है बारो मास, बारकाल यहां से पानी निकल रहे हैं और आपका इस गाह में जैसे एकदम जैसे बेमारी जो भी मतलब ये पानी पीते हैं तो शरीर में मतलब अच्छा हो जाते हैं फतेपूर नुन्बिल टोली स्थेत ज़रने के पास माता नुन्बिल की पूज आर्जिना की जाती है हर साल मकर संक्रांती पर यहां मेला सलगता है ऐसे में लोगों ने ऐसे परियाटर स्थल के तौर पर विक्षित करने की मांग की है हम जारकन सरकार के प्ट्रین मंत्री से मांग करते हैं कि इसका सुन्दित्रिकरन क्या जाये जो इसमें विकास हो और अच्छा लगे यहां के जंता का अरू भीशेत्रów आसी का भी मांग है अरूर यहां पर घेरा होना चाहिए सारे चीजह पर वेबस्ता होना चाहिए दूर दरास से लोक माता नुन्बिल की पूचा अर्चना करने और जणने में नहाने के लिए यहां आते हैं लेकिन सडक और विवस्थाय नहीं होने से उन्हें काफी परिशानियों का सामना करना पड़ता है ऐसे में इसके सौंद्री करन से इलाके में विकास की नई रेखा खीची जा सकती है जामटला से न्यूजलावन भारत के लिए केसरी नात यादव की रिपोर्ट